मैं भी चाहता हूँ कि मैं डाड बनू मेरी भी ख्वाइश है पर इस तरह से नहीं तब नहीं जब तुम खुद अपनी जिंदगी से लड़ रही हो तब नहीं जब तुम हरी जान पर भी इतना बड़ा खत्रा है समझ रही हो तुम इसमें मेरा भी फैसला जरूरी है बताओ इ अब सपना नहीं रहा यह एक पूरा सपना बन गया है यह मेरी लिए एक पूरा सपना बन गया है रहान कितना लंबा सफर था सफर तुम काड़ी किती स्लो चलाते हो कच्छुवे की चासर चलाते हो आप लुग हमें दाइमा के घर लेने नहीं आई होते तो जल्दी तुम हर बात में जिद करती हो रेहान ठीक है फिर तुम मेरी बात समझने के कोशिश क्यों नहीं कर रहे हैं क्यों तुम बस जिद कर रहे हो रेहान तुम मेरी बात समझने के कोशिश भी नहीं कर रहे हो बस अपनी रट लगाये जा रही हो बेटा ये क्या हो रहा है, तुम लोग लड़ क्यों रहे हो इस तरह से अब मुझ में इन सारी बातों को समझने की बिल्कल भी ताकत नहीं है तुमें एक काम करो, तुम ही इन्हें बता दो, ये लोग सुन रहे हैं, बोलो मेरी प्रेग्नेंसी नॉर्मल नहीं है, जैसा कि हम सब ने सूचा था मैं कुछ समझी नहीं मेरा बच्चा बिल्कुल हेल्दी है, जैसा कि होना चाहिए मेरे सिचुएशन ऐसी नहीं है अगर मैंने उसे जन्द दिया तो मेरी जिन्दगी खत्रे में बढ़ जाएगी और इसे लिए वो लग चाहते हैं कि मैं अपने बच्चे को एपोर्ट करने का फैसला दूए ऐसा कैसे हो सकता है तुमने इतने समय तक इस बारे में हमें बताया क्यों नहीं ऐसी बात कोई छुपाता है क्या मेरा ग्रांडचाइल्ड अब क्या होगा रेहान अगर मैंने इस बच्चे को गिरा दिया तो मैं तुमारा कभी मा नहीं बन बाँगी एक इंसान अपने पेट में पल रहे बच्चे की सिंदगी कैसे ले सकता है अफ ये उपर वाले ये सब क्या है पर मैंने अपना फैसला कर लिया है मैं इस बच्चे को जन्म दूंगी करते हैं क्या है क्या है हुआ हुआ